इसमें हमने अंडरस्टैंड करना है। अब आज हम एक प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे जो कि है सॉलिड स्टेट फिजिक्स से रेलेवेंट और उसे हम बोलते हैं उर्फ़ आम में वैकेंसीज इन crystal यानी crystal के अंदर वैकेंसीज कैसे क्रिएट होती हैं। याद रखिएगा ये जो वैकेंसीज हैं ये बेसिकली हम इसको उर्फ़ आम में डिफेक्ट्स भी बोलते थे। तो आज हम इस, इससे रेलिवेंट जो चीज़ें हैं ना वो हम अंडरस्टैंड करते हैं और हमारी कोशिश होगी कि हमें जो भी चीज़ें हम अंडरस्टैंड करें उन, उनकी बेसिक फिजिक्स के बारे में भी इंफॉर्मेशन हम लें। तो पहली बात तो ये कि जिस वक्त किसी एटम को आप बाय फोर्स, एटम को आप बाय फोर्स मूव करें, ज़ाहिर है जब उस पर फोर्स लगाएंगे तो वो मूव होगा। कहाँ से? From lattice site to the surface of the material या on the of the crystal. तो जब आप किसी एटम के ऊपर अप्लाई करें फोर्स और उसके नतीजे में वो एटम जो है वो मूव करे और वो Lattice साइट से जहाँ पे वो अपनी एक्चुअल प्लेस पर पड़ा हुआ है वहाँ से वो सरफेस ऑफ द मटेरियल के ऊपर या crystal के ऊपर आ जाए, तो जब वो अपनी जगह से डिस्प्लेस हो जाएगा, ये जो एटम जिसके ऊपर फोर्स लगी और इसने अपनी जगह को वेकेंट कर दिया, ये जब इसने अपनी जगह को वेकेंट किया है तो ये जो वैकेंसी है ये इसको हम बोलेंगे Schottky defect. ठीक है जी, ये क्या कहलाएगी? It is called the Schottky defect. अच्छा, इसी तरह से आपको पता है कि ये दो तरह की कैटेगरीज होती हैं, Schottky defects भी हो सकते हैं और फ्रेंकल पूल भी होते हैं। बहरहाल हम इसको ये कहते हैं कि अगर ये डिफेक्ट की डेफिनेशन मैंने आपको बता दी कि किसी एटम को जो कि Lattice साइट के ऊपर है, Lattice साइट मींस कि लेट से ये crystal है, ये आपने लेट से एक crystal बना दिया, तो अब इसके बीच में ये एक लाइन है, ये नहीं है एक्चुअली, इसको आपने छोड़ देना है, स्लाइड को वो नहीं करना। लेकिन ये जो एक हमारे पास crystal है, इसमें से अगर फॉर एग्जांपल मैं किसी जगह पर फोर्स अप्लाई करता हूँ और ये वाला एटम जो है ना ये यहाँ से निकल जाता है, तो इस जगह पर हमारे पास क्या क्रिएट हो जाएगी? वैकेंसी। ठीक है जी, और ये एटम डिस्प्लेस हो गया, यहाँ पर आ गई वैकेंसी। अब ये जो एटम है ये अगर सरफेस पे आ जाए तो ये जो वैकेंसी कहलाएगी इसको हम Schottky कहते हैं। ठीक है जी। अच्छा, अब लेट्स से कि हमारे पास एक कोई crystal है इस तरह का और उसमें ना स्मॉल एन जो है it is the defects in solid और और इन जो भी डिफेक्ट है ना फॉर एग्जांपल एन डिफेक्ट्स मौजूद हैं, हर एक डिफेक्ट के अंदर जो एनर्जी है उसकी वो क्या है? ई एक डिफेक्ट की एनर्जी यानी वो जो एनर्जी उसको चाहिए या जिस एनर्जी से वो रिलीज़ हुआ है, वो ई है। टोटल नंबर जो है लेट से एन है of the atoms N times E ये हो जाएगी आपके पास टोटल एनर्जी एक और बात अपने जहन में रखिएगा कि जो क्वांटम स्टेट्स होती हैं किसी भी सिस्टम की, उसको हम डिफाइन करते हैं उसकी पोजीशन और वैकेंसीज इन the crystal के हवाले से। तो लेट से अब मैं अगर एक वेव फ़ंक्शन डेवलप करूँ और मैं कहूँ कि जो मेरा वेव फ़ंक्शन है, उसमें जो सात नंबर वाला एटम है वो मिसिंग है, यानी वहाँ पे वैकेंसी है फोर्टी थ्री नंबर पे वैकेंसी है थ्री वन सिक्स पे है फोर टू सिक्स पे है, ये रैंडम है ना नंबर सारे, इस तरह बहुत सारे और लातादाद नंबर्स हैं जिनकी तादाद ये स्मॉल एन बनेगी। तो ये वो नंबर्स हैं जिनके ऊपर एटम मिसिंग है या यहाँ पर आपके पास डिफेक्ट है। अब हम कहते हैं कि if we have n atoms in a crystal and n small n vacancies हैं, किस वक्त? तो इनको हम अरेंज करेंगे किस तरीका कार से एट रैंडम ये वैकेंसी जो है ये रैंडम है ना, जैसे ये आपने ऊपर देखा है, ये वैकेंसीज एट रैंडम है तो जो हमारे पास टोटल नंबर आएगा वो होगा n plus N यानी एन वो वाले एटम जो कि मौजूद हैं अपनी प्लेस के ऊपर और स्मॉल एन वो वाले एटम्स हैं जो कि डिस्प्लेस हुए हैं या जिन्होंने डिफेक्ट्स क्रिएट किए हैं Lattice साइट के ऊपर, ठीक है जी? इन इन कंप्लीट को मिलाने से हमारे पास एक Lattice साइट डेवलप हुई। अब जो नंबर ऑफ़ एटम्स है ना, वो उनको हम उनकी कॉन्फ़िगरेशन को हम वैकेंसीज में अगर लिखेंगे तो हम कैसे लिखेंगे, ये हमारा अब इससे अगली चीज़ जो है वो हमने ये अंडरस्टैंड करनी है। तो इसको हम अगर यूँ इस तरह से ले लें कि हम इसको, हम ये कहें कि जो टोटल नंबर है लेट से वो n plus small N था और इसमें से एक एन फैक्टोरियल होगा और एक कैपिटल एन फैक्टोरियल होगा। ये आपको समझ आनी चाहिए। Total number divided by number of defects into number of atoms on their original position. So ये आपके पास the way to write W, जिससे हमने क्या फाइंड आउट करना है, नंबर ऑफ़ वेज। अब अगर हमें इससे एंट्रोपी को मालूम करना है तो एंट्रोपी जो है ना वो हमने दिखाया था कि वो नेचुरल लॉग ऑफ़ डब्ल्यू है, यानी ये प्रोबेबिलिटी के साथ इसको हमने रिलेट किया है बोल्ट्जमैन रिलेशनशिप के अंदर। तो जब हम एंट्रोपी को लिखेंगे इस फैक्टर के अंदर तो अब क्वेश्चन हमारा आसान हो गया कि natural log of capital N plus N factorial divided by N factorial और स्मॉल एन फैक्टोरियल अलहदा। अच्छा, अब अगर आप इसको के बी के साथ लिखें और ये बनेगा, ब्रैकेट में बाहर लगा देता हूँ, n plus n factorial minus natural log of capital N वाला, फिर minus natural log of small n वाला फैक्टोरियल ये ऐसे आ जाएगा। अब वही स्टिर्लिंग अप्रोक्सीमेशन जो हमने कल अंडरस्टैंड की थी, उसके मुताबिक हम किस तरह से लिख सकते हैं कि अगर हमारे पास कोई नंबर है, बड़ा नंबर है, उसका नेचुरल लॉग उसका फैक्टोरियल है तो ये m natural log of m minus m की सूरत में हम लिख सकते हैं। कल प्रीवियस लेक्चर फोर जो है, उसके अंदर हमने इसका प्रूफ भी देखा हुआ है। तो मैं अगर इसके मुताबिक इसको ओपन कर दूं तो ये बनेगा n plus n natural log of n plus n minus n plus n ये तो हो गया ना, ये वाली चीज़ जो है। फिर माइनस माइनस ये plus n natural log of n minus minus plus n और यहाँ पे फिर ये तीसरी वाली टर्म जो है, जब हम इसको लिखेंगे तो <clears throat> n natural log of n ये हमारे पास बनेगा plus natural log of n. So जब हमने इसको, इन सारी चीज़ों को थोड़ा एडजस्ट किया, सो हमारे पास इस इस फैक्टर के साथ जो चीज़ें आएंगी, यहाँ पे शायद प्लस माइनस की आपके पास थोड़ी सी गलती हो जाए, उसको जब आप अपने आराम से जब लेक्चर को नीट करेंगे ना, उस वक्त आप इन चीज़ों को अंडरस्टैंड कर लीजिएगा। मेरा ख्याल है वो आपको वहाँ पे समझ आ जाएगी कि एक छोटी सी कोई मिस्टेक हम कर रहे हैं बीच में। N natural of n minus n natural log of n minus capital N natural log of n, ये जब आप इसमें से ये n और ये capital N in small n और इसके साथ कैंसिल आउट हो जाएगा तो रिमेनिंग चीज़ आपके पास यहाँ बचती है। अब इस फॉर्म को अगर हम इंटरनल एनर्जी में देखें तो हमारे पास जो टोटल एनर्जी थी वो small n times E F for the defects, ये इसकी इंटरनल एनर्जी है ना, जिसकी वजह से ये डिफेक्ट्स क्रिएट हो रहे हैं। अच्छा, अब हमें ये पता है कि टेम्परेचर का कल हमने एक फार्मूला देखा जो थर्मोडायनामिक्स में हम पढ़ते रहे एंट्रोपी के हिसाब से, वो था partial S by partial U at constant V, और इसको हमने कल लिखा था partial S by partial small n और partial n by partial U, यानी मैंने इसको डिफरेंशियल की फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया है। अब इस फैक्टर को अगर मैं लिखूं तो partial n by partial U जो होगा ना, ये वाला जो फैक्टर है, अगर मैं यहाँ से u को, u के नीचे e को ले जाऊं तो यहाँ पे partial n by partial u जो होगा that is equals to one by epsilon या वन बाई ई आपके पास आ जाएगा। सो, अब अगर आप इसको, ये जो एंट्रोपी आपने फाइंड आउट की है, इसका अगर आप डेरिवेटिव ले विद रिस्पेक्ट टू एन तो आपके पास जो चीज़ आएगी वो हम अंडरस्टैंड करते हैं। यानी हमारे पास लिखा हुआ है कि जो S है that is equals to K B N plus N natural log of N plus N minus N natural log of N minus capital N natural log of N, ये रीअरेंज करके हमने लिखा था। अब हमने इसकी partial N by partial N को फाइंड आउट करना है। इस सारी चीज़ को जब आप डेरिवेटिव लोगे, मेरा ख्याल है एक स्टेप का डेरिवेटिव होना है, तो उस डेरिवेटिव को लेने के बाद आपके पास जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी K B natural log of N plus N over small N. और अगर हम इस फैक्टर के साथ जो हमारे पास कंप्लीट वन ओवर टी था, that is equal to partial S by partial N और partial N by partial U, तो इस फैक्टर की जगह पर तो आपने पुट किया ये that is K B natural log of N plus N by N और partial N by partial U जो है that is equals to one by epsilon, तो उसको मैंने यहाँ पे डायरेक्टली लिख दिया। अच्छा, अब आपने करना क्या है, आपने एप्सिलॉन को दूसरी तरफ ले जाएं, यानी वन ओवर टी एप्सिलॉन यहाँ पे ऊपर आ जाएगा और के बी इसके नीचे आ गया यहाँ पे, तो ये रह जाएगा natural log N plus N over N. अब आप इसको मजीद सिंप्लीफाई करेंगे, मजीद सिंप्लीफाई किस तरह से करेंगे कि आप इसको लिखें N by N plus one और साथ नेचुरल लॉग और ये एप्सिलॉन बाय के बी टी आ जाएगा। जब आप इन सारे फैक्टर्स को हल करेंगे और नेचुरल लॉग को हटाएंगे, यहाँ पे एक्सपोनेंशियल आ जाएगा, ये एन ओवर एन, ये प्लस वन है, ये दूसरी साइड पे माइनस वन हो जाएगा। तो जो आपके पास एन बाय एन का एक स्टेप के बाद, यानी टू स्टेप्स यहाँ पे आपने मैथमेटिक्स, सिंपल मैथमेटिक्स करनी है, उसके बाद एन बाय एन जो रह जाएगा वो that is equals to one over epsilon K B T minus one आ जाएगा। तो ये जो फैक्टर है ये आपने कहीं सेमीकंडक्टर्स के अंदर पढ़ा होगा या सॉलिड स्टेट फिजिक्स में पढ़ा होगा कि नंबर ऑफ डिफेक्ट्स की रेशियो टोटल एन के साथ, यानी टोटल नंबर ऑफ एटम जो अपनी ओरिजिनल पोजीशन के ऊपर है उनमें डिफेक्ट्स कितनी क्रिएट हो रहे हैं, it depends upon the temperature T. ठीक है, जो जो आप टेम्परेचर को इंक्रीज करते हो, नॉर्मली ये होता है कि जो एन ओवर एन है ना, it is very very less than one. ठीक है, अच्छा अगर मैं यूं करूं कि जो मेरा एप्सिलॉन की फॉर एग्जांपल मैं अपनी आसानी के लिए यहीं पे मैं आपको बता देता हूँ, अगर फॉर एग्जांपल एप्सिलॉन को मैं कम से कम वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट ले लूँ, टिपिकली अगर एक, एक वैल्यू हम इसकी सपोज करें और एट रूम टेम्परेचर हम इसको सॉल्व करें, तो एप्सिलॉन ओवर जो के बी टी है ना, यानी टी की वैल्यू आप 300 केल्विन पुट करें, के बी टी को मल्टीप्लाई करें, तो ये रफली 39 आपके पास आ जाता है। अगर ये फैक्टर जो एप्सिलॉन वाला है जिसकी वैल्यू 39 है, तो एक्सपोनेंशियल की पावर 39, फिर माइनस वन और वन से डिवाइड करेंगे ना, तो ये एन बाय एन जो है ये टिपिकली कोई ten to the power minus seven में आ जाएगा। अब इसका मतलब है कि ये बहुत बहुत कम है, यानी मिलियन में एक एक मिलियन एटम में से जो एक मिलियन एटम ये पड़े हुए हैं, उनमें से एक एटम रूम टेम्परेचर के ऊपर आज़ाद हुआ। यानी इसको आप यूँ भी तो लिख सकते हो ना कि ten to power minus seven times capital N. अब यहाँ पे कोई भी वैल्यू आप फॉर एग्जांपल वन पुट करते हो तो इसका मतलब है कि जो एन रिप्लेस होगा वो टेन टू पावर सेवन में माइनस सेवन में आके होगा। तो इससे हमें क्या पता चला? इससे ये पता चला कि रूम टेम्परेचर के ऊपर ये वैल्यू बहुत निग्लिजिबल होती है। इसी वजह से इलेक्ट्रॉन या जो एटम्स होते हैं वो किसी भी crystal के अंदर रूम टेम्परेचर के ऊपर इतनी ज़्यादा ट्रांजिशन नहीं करते। तो इसमें, इससे क्या हमें पता चलता है कि अगर हम जो जो टेम्परेचर को बढ़ाएँगे, आप रूम टेम्परेचर 300 केल्विन की जगह 400 केल्विन पुट करें, यहाँ पे 400 केबीटी से मल्टीप्लाई करें, एप्सिलॉन की जगह one electron volt typical value रखें, तो आप ये देखेंगे ये फैक्टर हंड्रेड में चला जाएगा। अब जब उसको एप्सिलॉन में पुट करेंगे, अब क्या पता ये टेन टू पावर वन आ जाए, <clears throat> टेन टू पावर टू आ जाए, तो इसका मतलब है कि डिफेक्ट्स बड़ी तेजी के साथ क्रिएट होंगे। जो ही आप थर्मल एनर्जी उस सॉलिड को देंगे तो उस थर्मल एनर्जी के नतीजे में उसके अंदर बड़ी तेजी के साथ इलेक्ट्रॉन जो हैं या एटम जो हैं वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन को छोड़ के तो वो मूव करना शुरू करेंगे फ्रॉम द सरफेस. तो ये Schottky defects आपके पास क्रिएट होंगे। तो इस कॉन्सेप्ट के मुताबिक आज हमने जो अंडरस्टैंड किया वो ये था कि हमारे पास जब भी सॉलिड स्टेट फिजिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से हम डिफेक्ट्स को पढ़ते हैं, आज वो सारा काम हमने एंट्रोपी और प्रोबेबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से किया है। मॉडल हमने यूज किया, टोटल नंबर ऑफ एटम्स देखे, एक नंबर ऑफ एटम्स वो देखे जो कि डिफेक्ट्स क्रिएट करने वाले हैं, फिर हमने एक मिनिमम एनर्जी रखी कि जो हमारे लिए एक यूनिक पॉइंट रखती है हर एटम को रिलीज होने के लिए जो एनर्जी रिक्वायर्ड है दैट इज एप्सिलॉन. तो हमने उससे अपनी सारी वो जो एक टर्मिनोलॉजी है एंट्रोपी की वो डिफाइन की, प्रोबेबिलिटी डिफाइन की और फिर फार्मूलाज में सिंपल मैथमेटिक्स करके हम एक बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट के ऊपर पहुंचे। तो इस तरीक़ाकार से हम एंट्रोपी को microcanonical ensembles के अंदर अंडरस्टैंड करते हैं। अब, अब यहाँ पे आप देख रहे हैं एनर्जी हमने एप्सिलॉन कांस्टेंट रखी थी, सिर्फ जो फैक्टर है जो चेंज हो रहा है दैट इज डीजेनरेसी. अब इसके बाद एक और हमारे पास मॉडल है जो कि मेरा ख्याल है हम कल के लेक्चर में इसको कर लेंगे, वो है रबर बैंड मॉडल। वो इसी तरह का इंटरेस्टिंग मॉडल है और उसमें हम देखेंगे कि थर्मल एनर्जी के मिलने की वजह से किसी चीज़ की इलास्टिसिटी के ऊपर क्या फ़र्क पड़ता है। और फिर हम थोड़ा सा थर्मोडायनामिक्स को, सेकंड लॉ को थोड़ा सा अंडरस्टैंड करते हुए हम इस चैप्टर में से बाहर निकलेंगे और अगले चैप्टर की तरफ मूव करेंगे इंशाअल्लाह। तो अब इससे अगर आपका कोई भी किसी किस्म का भी।